Movie time with Atique में आप सभी का स्वागत है। आज हम जिस फिल्म की कहानी को सुनने वाले हैं उस फिल्म का नाम है coming soon और ये फिल्म साल 2008 में रिलीज़ हुई थी। ये एक थाई हॉरर थ्रिलर मूवी है जिसे आईएमडीबी ने 6.1 की रेटिंग दी है और इस फिल्म को आज मुझे सजेस्ट किया है दीपा मलिक ने। So thank you Deepa Malik. तो चलिए दोस्तों, फिल्म की कहानी की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी की शुरुआत होती है एक बच्ची लड़की के साथ जिसका किडनैप हुआ था और वो एक घर में बंद थी। वो वहाँ से निकलने का कोशिश कर रही थी, तभी वहाँ पर एक अजीब सी लेडी आती है जिसका नाम रहता है शोम्बा। ये औरत गांव के अपने आसपास के बच्चों को किडनैप करती है और उनका आंखें निकाल लिया करती है और वो इस बच्ची के साथ भी वही करना चाहती थी। वो लड़की काफ़ी भागने की कोशिश करती है लेकिन वो सोम्बा उसे पकड़ लेती है। तभी हम देखते हैं आसपास में रहने वाले लोग, जिनमें से कुछ तो उन किडनैप हुए बच्चों के पेरेंट्स भी थे, वो लोग उस घर में आ जाते हैं। वो लोग अपने बच्चों की हालत देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और वो सोम्बा को मारना शुरू कर देते हैं और उसके बाद उसे गले में फांसी लगाकर उसे मार देते हैं। अगले ही मोमेंट में हमें ये पता चलता है कि ये सिर्फ एक मूवी का हिस्सा था जिस मूवी का नाम था इविल स्पिरिट, और ये मूवी थिएटर में उन लोगों के स्क्रीनिंग के लिए लगाया गया था जिन्होंने इस फिल्म को बनाया था। ये लेडी जिसका नाम मुझे सचमुच नहीं पता तो मैं इसे ग्वेन बुला रहा हूँ। ग्वेन सोम्बा का मरने वाला सीन देखने के बाद ही हॉल से बाहर निकलती है और वो बाहर सीढ़ी में इस मूवी के डायरेक्टर को बैठा देख पाता है। तो वो उसे पूछती है कि तुम यहाँ पर अकेले बैठे क्या कर रहे हो, तुम अपना ही बनाया हुआ मूवी खुद क्यों नहीं देख रहे हो। तो डायरेक्टर उसे ये बताता है कि मैं सोम्बा का मरने वाला सीन नहीं देख सकता। उस दौरान ग्वेन के फ़ोन में किसी का कॉल आता है तो वो उससे मिलने के लिए आता है। वहाँ पर एक खाली हॉल था जहाँ पर ग्वेन को किसी के होने का एहसास होता है और उसे लगता है कि ये वही उसका दोस्त है जिसने उसको फ़ोन किया था। तो वो उसे ढूंढते हुए अंदर जाती है लेकिन अंदर कोई नहीं होता। तभी अचानक पीछे में स्क्रीन पे वो इविल स्पिरिट मूवी चालू हो जाती है। ग्वेन को काफ़ी डर लगता है लेकिन तभी अचानक वो मूवी बंद हो जाती है और स्क्रीन पर किसी के झूलने का दृश्य नज़र आता है। ग्वेन पीछे मुड़ के देखती है तो सचमुच वहाँ पर कोई झूल रहा था और वो शायद ग्वेन को मार देती है। आगे हमें शेन नामक एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि एक थिएटर में प्रोजेक्शनिस्ट का काम करता था। शेन की हालत थोड़ी सी ख़राब थी, उसे पैसों की ज़रूरत थी। तो उसका दोस्त उसे ये बताता है कि वो दोनों मिलकर इस इविल स्पिरिट मूवी को रिलीज़ होने से पहले ही रिकॉर्ड करके किसी को बेच देंगे, जिससे उन लोगों को थोड़ा पैसा मिल सकता है। आगे हमें शॉम नामक एक लड़की दिखाई जाती है जो कि शेन की गर्लफ्रेंड थी, एक्स गर्लफ्रेंड। शेन और शॉम का अलग होने का रीज़न ये था कि पैसों की तंगी के कारण शेन सॉम का हाथ का घड़ी बेचना चाहता था और शॉम ये नहीं चाहती थी। तो उस दौरान शॉम शेन को रोक रही थी और हाथापाई के वक्त शॉम के सर पर थोड़ा सा चोट लग जाता है, जिसके कारण वो दोनों अलग हो जाते हैं। उस दिन शॉम का बर्थडे था और शेन उसे विश भी करता है, लेकिन शॉम ज़्यादा रिएक्ट नहीं करती और वो चली जाती है। जब वो कॉरिडोर से जा रही थी तब उसे अपने सामने में कोई झूलता हुआ नज़र आता है। जब वो गौर से देखती है तो वो ये एक स्पिरिट था जो कि उसे हॉन्ट करती है। वो डर के मारे वहाँ से भागने लगती है और बचने के चक्कर में एक दरवाजे को काफ़ी ज़ोर ज़ोर से नॉक करती है। तभी सामने से शेन का दोस्त उस दरवाजे को खोलता है और वो गलती से डर के मारे उसे एक घूंसा मार देती है। शेन का दोस्त और कोई नहीं, शॉम का भाई था जिसका नाम पियोल था। इन सब के बाद वो लोग सब एक रेस्टोरेंट में बैठकर डिनर करते हैं और उसके बाद शॉम अपने घर चली जाती है और यहाँ पर पियोल और शेन फिर से थिएटर में वापस जाते हैं ताकि वो लोग उस मूवी को रिकॉर्ड कर सके। पियोल अकेला थिएटर में बैठकर अपने कैमरे के साथ उस मूवी को रिकॉर्ड कर रहा था और शेन प्रोजेक्शन रूम में बैठा हुआ था। तभी शेन की आंख लग जाती है और जब थोड़ी देर बाद उसकी नींद टूटती है तो वो आकर थिएटर रूम में पियोल को ढूंढ रहा होता है, लेकिन वहाँ पर पियोल नहीं था, गिरा हुआ था तो बस उसका कैमरा। जब शेन उस कैमरे की रिकॉर्डिंग को चेक करता है तो वो उसमें पियोल को देख पाता है जो कि काफ़ी डरा हुआ था, मानो उसने भूत देख लिया हो। शेन को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। उसे लग रहा था कि पियोल अपने घर चला गया है। उस रात वो उसके घर जाता है, लेकिन दरवाज़ा बाहर से खुला हुआ था, तो वो अंदर जाके चेक करता है तो पियोल वहाँ पर नहीं था, लेकिन ज़मीन पर किसी के पैरों के निशान थे और वो पैरों के निशान अलमारी तक जा रहे थे। जब वो अलमारी चेक करता है तो वहाँ पर कोई नहीं होता। जब वो बाहर निकलता है तब उसे वो आदमी मिलता है जिसे पियोल और वो उस फिल्म को रिकॉर्ड करके देने वाले थे। वो आदमी शेन को ये बताता है कि अगर तुमने जल्द से जल्द मूवी रिलीज़ होने से पहले मुझे ये फिल्म का रिकॉर्डिंग नहीं दिया तो काफ़ी बुरा होगा। इसके बाद शेन थिएटर वापस आता है ताकि वो खुद उस मूवी को रिकॉर्ड कर सके और उस आदमी को दे सके। जब वो बैठे बैठे उस मूवी को रिकॉर्ड कर रहा था तब वो उस मूवी की एक सीन में देखता है उस सेम पैरों के निशान जो उसने पेयोल के घर पे देखा था। शेन को कुछ खटकता है तो वो पेयोल को कॉल करने लगता है और पेयोल का फ़ोन का रिंग थिएटर के अंदर से ही आ रहा था। जब वो यहाँ वहाँ चेक कर रहा था उसे नहीं मिल रहा था कहीं पर भी, लेकिन तब उसकी नज़र पड़ती है थिएटर की स्क्रीन पर जहाँ पर पेयोल था। पेयोल की आंखें किसी ने निकाल ली थी और वो मरा पड़ा हुआ था और उसका फ़ोन स्क्रीन के अंदर ही रिंग हो रहा था। इसके बाद शेन काफ़ी डर जाता है और वो वहाँ से भागना ही बेहतर समझता है। जब वो बाहर निकल रहा था तब उसे ऐसा लग रहा था कि कोई उसका पीछा कर रहा है और हम कैमरे में साफ-साफ किसी को उसके पीठ पर उसकी बैक की जगह झूलते हुए देख पाते हैं। इसको लेकर वो अपने घर चले जाता है। घर जाकर शेन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में था, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हुआ नहीं हुआ। तब उसे अपने वॉशरूम में से किसी के होने का आवाज़ आता है। जब वो चेक करता है तो उसे पर्दे के उस पार शोम्बा की स्पिरिट नज़र आती है। जैसे ही वो पर्दा हटाता है तो वहाँ पर कोई नहीं था, लेकिन नीचे में एक कंघी गिरी हुई थी। इसके बाद से ही शेन काफ़ी डरा हुआ था, उसे हर जगह शोम्बा का स्पिरिट नज़र आ रहा था और ये चीज़ उसको काफ़ी ज़्यादा तंग कर रही थी।
उसका अजीबोगरीब बर्ताव शॉम नोटिस करती है तो वो उसका कैमरा चेक करती है और वहाँ पर उसे उस फिल्म की रिकॉर्डिंग नज़र आती है। शॉम शेन को पूछती है कि क्या बात है, तो शेन शॉम को वो वीडियो पूरा दिखाते है जिसमें उसका भाई भी था, पेयोल भी था, और शेन शॉम को ये बताता है कि पेयोल अब मर चुका है। शॉम को शेन की बातों पर बिलीव नहीं होता, लेकिन शेन उसे ये बताता है कि लास्ट टाइम उसने इस मूवी को देखा था और वो अब नहीं रहा, और क्योंकि उसने भी इस फिल्म को थोड़ा बहुत देखा है तो अब उसे भी एक स्पिरिट हॉन्ट कर रही है। शॉम को अपने भाई पियोल की मौत पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं हो रहा था, तो वो वहाँ से गुस्से में रोते हुए चली जाती है। उस रात शेन अपने एक और दोस्त के साथ हॉल में बैठा हुआ था। वो शेन को सोम का घड़ी ला के देता है, जिस घड़ी को शेन ने बेच दिया था। वो अपने दोस्त को ये बताता है कि वो जल्दी इस घड़ी को शोम को लौटा देगा, लेकिन तभी उसे अपने दोस्त के अंदर शोम्बा नज़र आता है। शेन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। वो भाग कर अपने आप को एक एलिवेटर के अंदर बंद कर लेता है, लेकिन उसके अंदर भी शोम्बा की स्पिरिट थी। वो वहाँ पर भी उसे हॉन्ट करता है, जिसके कारण उसे काफ़ी ज़्यादा झटके लगने शुरू हो जाते हैं। तभी वहाँ पर स्टाफ लोग आता है और वो शेन को उसके घर पहुँचाते हैं, और स्टाफ मेंबर जो कि शेन के दोस्त थे वो लोग शॉम को बुलाती है ताकि वो थोड़ी देर वहाँ पर रहे और शेन की देखभाल करे। सॉम को शेन की हालत पर काफ़ी तरस आता है, तो वो उस रात कंप्यूटर में बैठकर इस इविल स्पिरिट मूवी के ऊपर कुछ रिसर्च करती है, जिससे उसे ये पता चलता है कि ये मूवी एक सत्य घटना पर आधारित थी। शोम्बा नाम की एक लेडी एक गांव में रहती थी और वो काफ़ी सारे बच्चों को किडनैप करती थी और उनका आंखें निकाल लिया करती थी। इसी के कारण गांव वालों ने उसे मार दिया था। जब शेन को होश आता है तो सोम उसे ये बताती है कि तुम बिल्कुल सही कह रहे थे, मुझे तुम्हारे बात पर अब यकीन हो चुका है। शायद ये वही स्पिरिट है जिसे उन गांव वालों ने मार दिया था, ये शोम्बा की ही स्पिरिट है। अगर हम लोग उस गांव में जाए, शोम्बा के घर पे जाए और उसकी बॉडी को जला दे जैसे तैसे करके, तो शायद हम लोग उस स्पिरिट को अब रोक सकते हैं। तो वो लोग दूसरे दिन उस जगह की तलाश में निकल पड़ते हैं जहाँ पर शोम्बा रहती थी, और वो लोग समहाउ उस जगह को ढूंढ भी लेते थे। जब वो लोग शोम्बा के घर के अंदर छानबीन कर रहे थे तब एक फ़ैन शोम के ऊपर गिरने वाला था, लेकिन शेन उसे बचा लेता है, लेकिन वो फ़ैन शेन के ऊपर गिर जाता है, जिसके कारण वो फ्लोर तोड़कर नीचे बेसमेंट में गिर जाता है। जब उसे होश आता है तब वहाँ पर शॉम आती है और वो उसका हाथ पकड़कर उसे उस बेसमेंट से बाहर निकाल रही थी। तब उसे देखता है कि ऊपर में होल है जहाँ से शॉम उसे एक रस्सी फेंक कर ऊपर बुला रही है। तब रियलाइज़ होता है उसे कि अगर ऊपर शॉम है तो उसका हाथ पकड़कर कौन है। तभी वो देखता है कि अंधेरे में से शोम्बा की आत्मा बाहर आती है और वो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। तब उसे ये रियलाइज़ होता है कि ये सब सिर्फ एक सपना था, वो कभी बेसमेंट में गिरा ही नहीं था। शेन के ऊपर फ़ैन गिरने के कारण उसे काफ़ी चोट आई थी, तो वो वहीं आसपास में एक हॉस्पिटल में जाता है अपनी चेकअप कराने के लिए और उसके हाथों पर डॉक्टर बैंडेड लगाता है। उस दौरान डॉक्टर उसे ये पूछता है कि तुम लोग उस घर में क्या करने गए थे, तो शेन उसे ये बताता है कि वो लोग शोम्बा की लाश वाश ढूँढने गया था। तो डॉक्टर उसे ये बताता है लाश, शोम्बा तो मरी ही नहीं है, वो तो ज़िंदा है। तो शेन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है। तो डॉक्टर उसे ये बताता है कि गांव वाले इससे पहले कि शोम्बा को मार देते, वहाँ पर पुलिस आ गई थी और वो लोग शोम्बा को एक हेल्थ सेंटर लेके जाते हैं जहाँ पर शोम्बा का इलाज होता है और शोम्बा आज भी ज़िंदा है और वो एकदम ठीक हो चुकी है। वेल, शेन काफ़ी कंफ्यूज हो जाता है कि अगर शोम्बा ज़िंदा है तो वो स्पिरिट किसकी है जो उसे हॉन्ट कर रहा है। तभी वो वहाँ पर देखता है उसी फिल्म का पोस्टर एक गाड़ी पे लगा हुआ था। वो लोग उस कार का पीछा करते हैं और एक थिएटर तक पहुँचते हैं जहाँ पर उसी फिल्म का काफ़ी बड़ा पोस्टर लग रहा था। तब शेन शॉम को ये बताता है कि ये वही लेडी है जो उसे बार बार दिख रहा है। तो वो लोग उस दिन उस फिल्म को बनाने वाले में से किसी एक के घर जाते हैं, जहाँ जाकर उन्हें ये पता चलता है कि घर में एक हफ्ते से कोई भी नहीं है। तो वो लोग रात को चुपके से खिड़की तोड़कर उस घर के अंदर घुस जाते हैं। अंदर यहाँ वहाँ ढूंढते ढूंढते शेन को एक डीवीडी मिलता है जिस पर एक फुटेज था उसी फिल्म के बिहाइंड द सीन्स का, जहाँ पर वो ये दिखता है कि जो एक्ट्रेस उस शोम्बा का रोल प्ले कर रही थी वो डेथ सीक्वेंस सही से नहीं दे पा रही। तो डायरेक्टर उसे बार बार बोल रहा था कि ऐसा करो ताकि वो ज़्यादा रियलिस्टिक लगे, पर वो बार बार नहीं दे पा रही थी। लेकिन एक समय ऐसा आता है जब उसका सेफ्टी हुक टूट जाता है, जिसके कारण वो सचमुच हैंग हो गई थी रस्सी में और डायरेक्टर लोग को ये लग रहा था कि वो काफ़ी अच्छा एक्टिंग कर रही है। लेकिन जब तक सबको ये पता चलता है कि उसका सेफ्टी हुक टूट चुका है, काफ़ी लेट हो चुका था, वो ऑलरेडी मर चुकी थी। तभी जाके शेन को ये समझ में आता है कि ये स्पिरिट और किसी का नहीं बल्कि उसी लेडी का है जिसने शोम्बा का रोल प्ले किया था। शेन सोचता है कि अगर वो किसी भी तरह उस फिल्म के रील को जला दे तो वो स्पिरिट अब लौट के कभी नहीं आएगा। तो वो शॉम को वहीं अकेला छोड़कर खुद चले आता है थिएटर में उस रील को जलाने के लिए। जब वो थिएटर पहुंचता है तो उसे वहाँ पर वो आदमी नज़र आता है जिसे वो इस फिल्म की रिकॉर्डिंग बेचने वाला था। लेकिन वो जैसे तैसे उससे बचते बचाते स्टाफ रूम में जाता है और उस फिल्म की पूरी रील को जला देता है। और जब वो बाहर निकलता है तो वो देखता है कि फिर से वही सब हो रहा है जो थोड़ी देर पहले हुआ था। वो आदमी आता है, वो फिर उससे बचते बचाते उस स्टाफ रूम तक जाता है, उस रील को जलाता है और जब बाहर आता है फिर से वही सब हो रहा था। उसे ये समझ में आ जाता है कि वो एक टाइम लूप में फंस गया है, जिसके कारण वो इस रील को कभी नहीं जला सकेगा। तो शेन उस टाइम लूप को ब्रेक करने के लिए सीधा उस आदमी के ऊपर इस बार हमला कर देता है। तभी वो ये देखता है कि वो आदमी है ही नहीं, बल्कि वो शोम्बा की स्पिरिट है। तो शेन काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और वो वहाँ से भागने लगता है। तभी वहाँ पर थिएटर के अंदर उसे शॉम नज़र आती है, तो वो शॉम के पीछे पीछे जाने लगता है और तभी हम देखते हैं कि यहाँ एलिवेटर से शॉम ऊपर आई है। इसका मतलब शेन जिसके पीछे गया था वो शॉम नहीं बल्कि शोम्बा की स्पिरिट थी। शेन नकली शॉम के पीछे पीछे एक खाली हॉल तक चले आता है, जहाँ पर शोम्बा की स्पिरिट फिर से उसे हॉन्ट करती है। तो वो डर के मारे एक रूम के अंदर खुद को बंद कर लेता है। लेकिन अगले ही क्षण वो रूम उस घर में कन्वर्ट हो जाता है जहाँ पर शेन और शॉम शोम्बा की लाश ढूंढने गए थे। शेन वहाँ पर काफ़ी लोगों के साथ पेयोल को भी देख पाता है और वो सारे लोग मरे हुए थे और उनके आँखें निकाल लिए गए थे। तभी हम देखते हैं कि शेन को पीछे से शोम्बा की स्पिरिट पकड़ती है और उसकी आंखें निकाल लेती है और ये सारा चीज़ शोम स्क्रीन पर देख रही थी और वो काफ़ी ज़्यादा रोती है। वेल, तो कुछ दिनों के बाद ये मूवी वर्ल्ड वाइड रिलीज़ हो जाती है और सारे लोग इस मूवी को, जिसका नाम ईविल स्पिरिट था, वो देखते हैं और वो लोग सब शोम्बा के मरने वाला सीन भी देख रहे थे, जिसका मतलब ये था कि शोम्बा हर किसी को मार देगी। जब ऑडियंस इस फिल्म को हॉल में देख रही थी तब हम स्क्रीन पर शॉम की लाश भी देख पाते, जिसका मतलब ये था कि शॉम भी समहाउ उस मूवी को देखती है और वो मर जाती है। इसी के साथ ये मूवी ख़त्म हो जाती है। वेल गाइस, आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक they और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें। मुझे पर्सनली ये फिल्म बहुत अच्छी लगी और मैं इस फिल्म को ना पाँच में से साढ़े चार की रेटिंग तो ज़रूर दूंगा। मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग इस फिल्म को देखें, एटलीस्ट एक बार तो देखें ही देखें। और हाँ, प्लीज़ इस फिल्म को अकेले में देखना और तभी आप इस फिल्म का ज़्यादा अच्छा मज़ा ले पाएंगे। आप लोगों को थोड़ा बहुत कुछ सीन ऐसा आएगा जहाँ पर आप लोगों को डर लगेगा, मज़ा आएगा, तो प्लीज़ यार इस फिल्म को देखें। और बस आज का वीडियो इतना ही था दोस्तों, मिलते हैं किसी और दिन, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।